हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विरद आप लोगों का selection mentor में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों आज का टॉपिक है, जैसा कि आप लोगों को मालूम है, खंड शिक्षा अधिकारी के लिए राज्य के नीति निर्देशक तत्वों से लेकर के अगर कोई क्वेश्चंस बनते हैं तो वो किस प्रकार के बनेंगे, इस चीज़ को लेकर के हम लोग यहाँ पर डिस्कशन कर रहे होंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं आप लोगों से अनुरोध कर लेता हूं कि भाई हमारे सेशन को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और जो प्रीवियस स्लाइड्स दिखाई गई हैं अगर उनसे कुछ आपको सहयोग मिलता है तो आप उस पर भी थोड़ा सा ध्यान जरूर रखिएगा। तो हम लोग जब राज्य के नीति निर्देशक तत्व पढ़ते हैं तो संविधान में इसका प्रावधान है, इसको कहा जाएगा राज्य के राज्य के नीति निर्देशक तत्व, नीति निदेशक निदेशक, आप इसे निर्देशक भी कह सकते हैं, निदेशक तत्व, ठीक है। इसको राज्य की नीति बोलेंगे, ठीक है, <clears throat> और इसको बोलेंगे निदेशक तत्व। इसको हम दो भागों में डिवाइड करके पढ़ सकते हैं और इंग्लिश में हम इन्हीं को बोलते हैं डीपीएसपी, डीपीएसपी यानी कि directive principles of state policies. तो स्टेट पॉलिसी मतलब राज्य की नीति, ये एसपी है, और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स यानी कि ये डीपीए, ठीक है। तो उल्टा लिखा है यहाँ पर, कोई बात नहीं है, आपको चीजें सब है सब वो समझ में आनी चाहिए। तो अब यहाँ से कैसे आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, किस प्रकार की जो संभावना है प्रश्नोत्तर की वो कैसी हो सकती है। मसलन आपसे राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के पीछे संविधान की क्या भावनाएं हैं, क्यों इनको लागू किया जाए, इसके बारे में प्रश्न पूछा जा सकता है। या फिर आपसे पूछा जा सकता है कि मौलिक अधिकारों से के साथ इनकी विवेचना की जाए नीति निर्देशक तत्वों की, यानी तुलनात्मक अध्ययन करने के लिए भी आपसे कहा जा सकता है। तो इस प्रकार के जो प्रश्न हैं वो आपके राज्य के नीति निर्देशक तत्वों से बनते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं थोड़ा सा आप लोगों को प्रैक्टिस करा देता हूं। सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पर डीपीएसपी यानी कि राज्य के जो नीति निर्देशक तत्व हैं इनकी संवैधानिक स्थिति क्या है, संविधान में माफ कीजिएगा, संविधान में इनकी स्थिति किस प्रकार की है, सबसे पहले हम लोग इस पर चर्चा करेंगे। और और जब ये क्लियर हो जाएगा तब हम इसके कुछ और पॉइंट्स को भी समझेंगे। संवैधानिक संवैधानिक स्थिति, संवैधानिक स्थिति की यदि अगर हम बात करते हैं फंडामेंटल राइट्स के लिए, तो सबसे पहले तो हमको पॉइंट मिलता है कि ये संविधान में भाग चार में जोड़े गए हैं। कहां पर जोड़े गए हैं? भाग चार में। भाग तीन में फंडामेंटल राइट है और भाग चार में आपका डीपीएसपी है। दूसरी स्थिति आपको देखने को मिलेगी, भाग चार में देखा जाए तो इसके लिए जो अनुच्छेद हैं वो 36 से लेकर के 36 से लेकर के 51 तक हैं। अनुच्छेद 36 से इक्यावन ये आपको फंडामेंटल राइट्स मिलते हैं अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक।
नीति निर्देशक तत्व हैं। अब इसमें ये जो संवैधानिक स्थिति मैंने आपको दिखाई है, इसमें अगर आपसे बात करें कि क्यों, मतलब इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं और इनको क्यों लागू किया जाना ज़रूरी है, इनकी संविधान में क्या इंपॉर्टेंस है, तो उसके ऊपर भी हम लोग जरा कुछ पॉइंट यहाँ पर डिस्कशन करेंगे, इसके ऊपर चर्चा करेंगे कि इनको लागू किया जाना क्यों आवश्यक है। लेकिन कुछ और मौलिक स्थितियां जरा इसमें जान लेते हैं संविधान की तरफ से। अगर देखा जाए तो इनको हम लोगों ने आयरलैंड के संविधान से लिया है, यानी इसका जो स्रोत है वो क्या है, आयरलैंड का संविधान, आयरलैंड, आयरलैंड का संविधान, उस संविधान से हमने इसको स्रोत के रूप में माना हुआ है, ठीक है। और इसको, इसके बारे में एक विशेष स्टेटमेंट आपको ध्यान रखना है। एक विद्वान है जिनका नाम है ग्रेविनिल, ग्रेनविल, ग्रेनविल ऑस्टिन। तो ग्रेनविल ऑस्टिन ने इन्हें क्या, इसे क्या कहा है, इसे कहा है संविधान की आत्मा, संविधान की आत्मा। तो देखिए संविधान की आत्मा को लेकर के अलग-अलग प्रश्न मैंने आप लोगों को बताया। सबसे पहले प्रस्तावना के लिए बताया था मैंने आपको, फिर मैंने आपको संविधान की आत्मा के लिए मैंने आपको आर्टिकल 32 के बारे में बताया। अब यहाँ पर ग्रेविनिल, ग्रेनविल के द्वारा जो है संविधान की आत्मा कहा जा रहा है डीपीएसपी को। तो ये पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान रखें बहुत अच्छी तरीके से, ठीक है। और अगर हम डीपीएसपी की बात करते हैं तो डीपीएसपी मूल रूप से अगर इनके उद्देश्यों की बात करें, छोटे से उद्देश्य अगर हम यहाँ पर लिख दें, तो डीपीएसपी का जो उद्देश्य है वो पुलिस राज्य के स्थान पर, पुलिस राज्य के स्थान पर लोक कल्याणकारी राज्य, लोक कल्याणकारी, लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना, राज्य की स्थापना, ये इसका उद्देश्य है। अब देखिए पुलिस राज्य का मतलब यह है कि डंडे के बल पर शासन करना, मतलब अगर नियम लगा दिए गए हैं तो उनका आप पालन करिए, नहीं पालन करेंगे तो सजा अनिवार्य है। लेकिन लोक कल्याणकारी क्या होता है, जिसमें आपके नियम जो है वो थोड़े से फ्लक्चुएट होते हैं मानवीय स्थितियों को ध्यान में रखते हुए। हर चीज आप नियम के अनुसार नहीं कर सकते हैं, कभी-कभी नियम से थोड़ा अलग भी होना पड़ता है, यानी लिबरल होना पड़ता है। और लोक कल्याणकारी राज्य ये कहता है कि समय एवं परिस्थितियों के अनुसार नियमों का बदलाव आवश्यक है और जनहित में कार्य करने के लिए ही नियम होने चाहिए, रिजिडनेस उसमें बहुत कम होनी चाहिए। तो इस तरीके के उद्देश्य से जो है वो डीपीएसपी अपने आप को स्थापित करने का काम करता है, ठीक है। तो सरकार जब कोई बनती है, जब कोई भी गवर्नमेंट बनती है, तो जब, जब कोई गवर्नमेंट बनती है तो वो गवर्नमेंट अपना प्रशासन किस तरीके से करे, क्योंकि हर एक व्यक्ति को कई बार, कुछ लोग तो भाई होते हैं कि कई वर्षों से या उनके परिवार के लोग लगातार सरकार को चलाते आते हैं, तो उन्हें अनुभव है कि किस तरीके से सरकार चलाया जाता है। परंतु यदि अगर कोई नया व्यक्ति आ जाए, उसे नहीं मालूम है कैसे सरकार चलानी है, या फिर पीढ़ी दर पीढ़ी से भी चले आ रहे जो लोग हैं उन्हें भी अगर इस चीज़ की सहायता चाहिए हो कि हम क्या करें कि हमारा ये वर्चस्व हमेशा बना रहे, तो डीपीएसपी कहता है, directive principle of state policy ये कहती हैं कि यदि अगर हमारे अंदर जितने भी नियम लिखे हैं, अनुच्छेद 36 से लेकर के इक्यावन तक जितनी बातें लिखी हैं, अगर कोई भी सरकार इन नियमों का पालन करेगी तो उसके द्वारा निश्चित रूप से लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना होगी, स्वतः हो जाएगी। और जिस राज्य से, जिस राज्य सरकार से लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना होती है वो सरकार बार बार विजेता बनती है, बार बार उसे आ, शासन करने के अवसर प्रदान होते हैं। तो इसका मतलब राज्य के नीति निर्देशक तत्व ये सरकारों को, ये गवर्नमेंट को निर्देश देने का काम करते हैं। मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया यहाँ पर, देखिए इस जगह पर मैंने आपको लिखा है दो भागों में इसको पढ़ना है। तो दो भाग क्या है, एक राज्य की नीति। भाई सरकार क्यों बनती है? सरकार इसलिए बनती है कि जिस राज्य की वो सरकारें हैं उस राज्य का उत्थान करें। उत्थान करने के लिए क्या बनाना चाहिए? नीति बनानी चाहिए। अब नीति बनाते समय किन बातों का ध्यान रखना है, वो बातें, वो तत्व जो हैं यहाँ लिखे गए हैं, इन्हीं को निदेशक तत्व कहा जाता है। यानी ये निर्देश देते हैं, ये डायरेक्ट करते हैं किसी गवर्नमेंट को कि कोई नियम बना रहे हो तो ऐसे बनाओ। एग्जाम्पल के तौर पर चलिए यहाँ पर देखते हैं। उदाहरण के तौर पर अगर मैं देखता हूं कि मान लेते हैं किसी राज्य को शिक्षा संबंधी कोई नियम बनाने हैं, मान लेते हैं कोई राज्य ऐसा है जहां पर साक्षरता जो है वो डिस्क्रिमिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो वो मतलब कुछ ना कुछ डिस्क्रिमिनेशन दिखाती है, साक्षरता भेदभाव दिखाती हुई दिखा समझ में आती है। अगर सपोज that कहीं मेल और फीमेल का जो लिटरेसी रेट है वो बहुत डिफरेंट है, सपोज मेल का लिटरेसी रेट जो है वो आपका 70 परसेंट है और फीमेल का लिटरेसी रेट जो है वो 20 परसेंट है सपोज that कहीं पर, तो गवर्नमेंट चाहती है कि हमारे राज्य में ये जो साक्षरता दर है इसको बढ़ाया जाए। तो इस साक्षरता दर को बढ़ाने के लिए कुछ लक्ष्य स्थापित करने होंगे। मान लेते हैं गवर्नमेंट ने लक्ष्य स्थापित किया कि अगले पांच वर्ष में या अगले एक वर्ष में हम मेल साक्षरता दर जो है, मेल और फीमेल साक्षरता दर जो है वो आ, या इसको थोड़े दूसरे शब्दों में एक और मैं यहाँ पर एक उदाहरण दूंगा, फिर इस एग्जाम्पल पे आऊंगा, थोड़ा सा मैं छोड़ता हूं यहाँ पर। मान लेते हैं किसी राज्य की साक्षरता दर जो है वो 65 परसेंट है, तो हिसाब से देखा जाए तो बहुत खराब स्थिति नहीं है पर बहुत अच्छी स्थिति भी नहीं है। लेकिन वो गवर्नमेंट चाहती है कि हमारी तीन साल बाद या पांच साल बाद जब सरकार जब का समय समाप्त हो तब हम यहाँ पर लिटरेसी रेट को बढ़ा करके 80 परसेंट कर सकें। तो जब किसी सरकार के समय में 65 परसेंट लिटरेसी रेट था, वो उसे बढ़ा करके 80 परसेंट करना चाहता है, तो इसके लिए उसे क्या बनाना पड़ेगा? पॉलिसी बनाना पड़ेगा, नियम बनाने पड़ेंगे, नीति बनानी पड़ेगी। और जब वो ये नीति बनाता है, जब वो ये नीति बनाता है तो इस नीति को बनाने के लिए ये जो पॉलिसी आप बनाने जा रहे हैं 80 परसेंट की ऊंचाई को छूने के लिए, उस पॉलिसी को बनाते समय आपको 36 से इक्यावन में लिखी गई बातें जो है वो ध्यान रखनी है, ये डीपीएसपी कह रहा है। अब सरकार ने बाय the way इसका ध्यान नहीं रखा, कुछ भूल गई और उसने कुछ पॉलिसी यहां पर बना दी।
पॉलिसी यहाँ पर क्रिएट करी, पॉलिसी का इंप्लीमेंटेशन हुआ, इंप्लीमेंटेशन मतलब लागू किया गया पॉलिसी को, और लागू करने के बाद जब रिजल्ट देखे गए तो पैंसठ प्रतिशत से बढ़ करके लिटरेसी रेट 85 परसेंट हो चुकी थी। लक्ष्य था 80 परसेंट का, एक्वायर कितना हुआ 85 परसेंट। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में जवाब दीजिए कि क्या ये जो पॉलिसी बनाई गई है, जो इंप्लीमेंट हुई है, क्या ये पॉलिसी सही है या गलत है। स्टेटमेंट को फिर से समझिएगा। मैंने कहा कि कोई सरकार थी जिसके समय में शुरुआत में पैंसठ परसेंट लिटरेसी रेट था, उसने लक्ष्य रखा कि हमें लिटरेसी रेट 80 परसेंट करना है, इसके लिए उसने पॉलिसी बनाई, लेकिन इस पॉलिसी में थोड़े बहुत वो नीति जो है वो डीपीएसपी के रखना भूल गया। परंतु वो पॉलिसी जब बन करके तैयार हुई और जब उसे लागू किया गया तो लागू करने के बाद लिटरेसी रेट पैंसठ प्रतिशत से बढ़ करके क्या हो गया, पिचासी प्रतिशत हो गया। पैंसठ प्रतिशत से बढ़ करके पिचासी प्रतिशत हो गया। तो क्या जो पॉलिसी बनाई थी, क्या वो पॉलिसी सही थी? अब आपका उत्तर क्या होगा कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा, ठीक है। लेकिन अब ये जो पॉलिसी है इसका उत्तर मेरे से सुन लीजिए, क्या सही है कि गलत है। इसकी पॉलिसी सही भी हो सकती है, इसकी पॉलिसी गलत भी हो सकती है। इसका मतलब ये है कि डीपीएसपी का पालन करने से या ना करने से, डीपीएसपी का पालन ना करने से गलत होने की गारंटी नहीं है। ध्यान से समझिएगा, डीपीएसपी के नियमों का पालन करने ना करने से, डीपीएसपी के नियमों का पालन ना करने से बनने वाली जो पॉलिसी है उसके गलत होने की गारंटी नहीं है, लेकिन संभावना है। दूसरा अब स्टेटमेंट यूज कर रहा हूं मैं, अगर आप डीपीएसपी के नियमों का पालन करके कोई पॉलिसी बनाते हैं तो उसके गलत होने की कोई संभावना नहीं है, सही होने की पूर्ण संभावना है। तो आप बताइए क्या करना चाहेंगे? भाई मैंने कहा अगर आप डीपीएसपी के डीपीएसपी के नियमों का पालन नहीं करते हैं तो हो सकता है कि पॉलिसी आपकी सही हो, हो सकता है पॉलिसी आपकी गलत हो जाए। लेकिन अगर आप डीपीएसपी के नियमों का पालन करते हैं, डीपीएसपी के नियमों का पालन करते हैं तो सही हुई होगा, गलत नहीं हो सकता। ये वाला जो पोर्शन है गलत होने वाला, वो ये पोर्शन है ही नहीं, सही ही होगा हर हाल में, वो नियम सही ही होगा। इन्होंने पॉलिसी का पालन नहीं किया था तो इनकी पॉलिसी सही भी हो सकती है और पॉलिसी गलत भी हो सकती है। अब इसका निर्धारण कैसे होगा कि जो पॉलिसी सही थी वो गलत थी? आप तो कहेंगे सर साफ साफ दिख रहा है अस्सी परसेंट का टारगेट रखा गया था और sixty five percent, eighty five percent यहाँ पर पा, पा लिया उन्होंने, तो फिर तो पॉलिसी सही है, बिल्कुल सही हो सकती है। लेकिन सरकार अगली बार नहीं बनी, सरकार गिर गई। अगर सरकार गिर गई तो इसका मतलब कहीं ना कहीं पॉलिसी में उनके द्वारा बनाई गई कुछ ना कुछ गलतियां थीं। अब जब इसको इन्होंने रिव्यू किया इस पॉलिसी को, तो उन्होंने पाया कि जिस समय 65 परसेंट लिटरेसी रेट था उस समय मेल का लिटरेसी रेट 70 परसेंट और फीमेल का लिटरेसी रेट 20 परसेंट था। जब 85 परसेंट उन्होंने अचीव किया, ये जो था, ये वाला जो था, ये आपका 65 परसेंट पे था। जब उन्होंने 85 परसेंट पे देखा जो उन्होंने अचीव किया था, उस पे मेल का लिटरेसी रेट जो है वो 80 परसेंट था और फीमेल का लिटरेसी रेट जो है वो 15 परसेंट था।
अब बताइए मेल और फीमेल का लिटरेसी, अब आपको क्या समझ में आ रहा है? अचीवमेंट तो टोटल इनका 85% हो गया था, यानी टोटल तो 85% लोग पढ़े पढ़े लिखे हो गए, लेकिन उनमें से पढ़े लिखे वाले लोगों की संख्या पुरुषों की ज्यादा हो गई और महिलाएं पहले से कम पढ़ी लिखी हो गई, यानी महिलाओं की साक्षरता दर क्या हो गई, कम हो गई। तो अगर इन्होंने डीपीएसपी का ध्यान रखा होता तो भले ही ये 85% अचीव ना करते, ये 78% अचीव करते, ये 80% ही अचीव करते, लेकिन मेल और फीमेल का लिटरेसी रेट क्या हो जाता, सही हो जाता। क्यों? क्योंकि शिक्षा जो है, शिक्षा जो है वो जीवन जीने का आधार माना जाता है, जीवन जीने का, जीवन जीने का अधिकार का आधार, जीवन जीने का आधार माना जाता है, यानी कि बेसिक नेसेसिटी है शिक्षा जो है। और डीपीएसपी कहता है कि जितने भी जीवन जीने के अधिकार हैं या आधार हैं, उनका सभी लोगों में बराबर जो है वो क्या होना चाहिए, वितरण होना चाहिए, समान वितरण होना चाहिए। जीवन जीने के संसाधन, इनको संसाधन कह सकते हैं, जीवन जीने का संसाधन है, और जीवन जीने के संसाधनों का समान वितरण होना चाहिए, समान वितरण। तो अगर इस चीज का ध्यान शिक्षा का पॉलिसी बनाते समय रखा जाता तो ये पॉलिसी सिर्फ 85%, 80 को 85, 65 को 80% अचीव करने में ही ना लगाते, बल्कि ये पॉलिसी ऐसी भी बनाते कि फीमेल का जो लिटरेसी रेट है उसको भी बढ़ाया जाए, और तब जाकर के इनकी पॉलिसी बेहतरीन बनती। तो मैंने कहा ना कि पॉलिसी जो है हो सकता है कि सही बने और हो सकता है कि खराब बने। सही दिखने वाली पॉलिसी भी अंत में खराब सिद्ध हो सकती है यदि अगर आप डीपीएसपी का पालन नहीं करते हैं। तो इस प्रकार से लोक कल्याणकारी राज्य की मतलब यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा। हालांकि गवर्नमेंट ने जब ये नियम लागू करके इतना कर दिया तो उसके बावजूद भी इस गवर्नमेंट को कोई कानूनी सजा नहीं मिलेगी, इसको कोई कानूनी सजा नहीं मिलेगी। क्यों नहीं मिलेगी? क्योंकि उन्हें जो पॉलिसी उचित लगी उन्होंने वो किया, और उनके द्वारा किए गए इस विचार को यानी डीपीएसपी को लागू करना, लागू करना या ना करना, इसके लिए, इसके लिए आप न्यायालय नहीं जा सकते, इसके लिए न्यायालय जो है वो नहीं जाया जा सकता। और जब न्यायालय नहीं जा सक, जाया जा सकता कि भाई सर इन्होंने गलत पॉलिसी बना दी, इससे फीमेल लिटरेसी रेट घट गया, तो हम जाएंगे कोर्ट में अपील करेंगे कि इन्होंने ऐसी पॉलिसी क्यों बनाई, तो ऐसा नहीं किया जा सकता क्योंकि ये न्यायालय में प्रवर्तनीय नहीं है, क्योंकि डीपीएसपी जो है वो सलाहकारी है। ध्यान रखेंगे, डीपीएसपी क्या है, सलाहकारी है। और जब डीपीएसपी सलाहकारी है तो सलाह की सजा नहीं दी जाती है, आज्ञा की सजा दी जाती है। अगर डीपीएसपी आज्ञाकारी होता तो निश्चित रूप से आपको सजा मिल सकती थी, ये आपने ऐसी पॉलिसी क्यों नहीं बनाई जिससे मेल्स का साथ साथ फीमेल्स का भी उत्थान हो। तो मेरी ख्याल से आपको मेरी बात अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी कि डीपीएसपी किस तरीके से लोक कल्याणकारी है।
ठीक है ना। मेरे को, मेरे, मेरी जो बातें हैं ये आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गए होंगे। चलिए अब जरा डिफरेंसेस देख लेते हैं कि डीपीएसपी और आ, जो ये हमारे मौलिक कर्तव्य हैं इनमें क्या अंतर है। अगर हम फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपी की बात करें तो इसमें क्या डिफरेंसेस हैं, ठीक है। डिफरेंस यानी अंतर क्या है, अंतर यहां पर हम देखना चाहते हैं, इसमें अंतर क्या है। तो सबसे पहला अंतर जो हमको मिलेगा वो, सबसे पहला जो अंतर मिल रहा है वो संवैधानिक है। और संवैधानिक किस प्रकार से है, अगर हम आर्टिकल नंबर आर्टिकल नंबर 32 की बात करें और आर्टिकल नंबर 226 की बात करें तो अनुच्छेद 32 और अनुच्छेद अनुच्छेद 226 के अनुसार ये न्यायालय में न्यायालय में क्या है, ये न्यायालय में प्रवर्तनीय है। प्रवर्तनीय होने का मतलब क्या होता है, इनके खिलाफ आप न्यायालय में जा सकते हैं अगर आपको फंडामेंटल राइट्स नहीं मिलते हैं तो। डीपीएसपी के बारे में यदि अगर हम बात करें तो हमें पता चलता है कि इसमें आर्टिकल नंबर 36 में डेफिनेशन है और 37 में एक पॉइंट लिखी हुई है, आर्टिकल 37 इसमें पॉइंट लिखा हुआ है कि इस भाग में, इसका भाग कौन सा है, इसका भाग है चार, इसका भाग कौन सा है, इसका भाग है तीन, यानी भाग चार में जो भी चीजें वर्णित हैं वो न्यायालय में प्र, प्र, प्रवर्तनीय नहीं है। भाग चार न्यायालय में न्यायालय में प्रवर्तनीय नहीं है, प्रवर्तनीय नहीं है, ये पॉइंट हमको मिलता है। इसके अलावा अगर हम सेकंड पॉइंट की बात करें, दूसरा क्या अंतर आपको देखने को मिलता है, दूसरे बात बात में हमको ये देखने को मिलता है कि जो मौलिक अधिकार हैं ये नागरिकों के नागरिक अधिकार हैं, यानी नागरिक जो यहाँ पर हैं, नागरिक सिटीजन्स जो हैं उनके सिटीजनशिप के राइट्स हैं, नागरिक अधिकार। और नागरिक अधिकार के साथ साथ नागरिक अधिकार के साथ साथ इनको व्यक्तिगत अधिकार भी, राजनीतिक अधिकार भी प्राप्त हैं, राजनीतिक, ठीक है, राजनीतिक अधिकार प्राप्त होते हैं, नागरिक और राजनीतिक अधिकार देता है फंडामेंटल राइट। जबकि अगर हम मौलिक सॉरी डीपीएसपी की बात करते हैं तो ये नागरिकों के ये नागरिकों के नागरिकों के सामाजिक अधिकार को देता है, सामाजिक सामाजिक अधिकार, ये नागरिकों के सामाजिक अधिकार की बात करता है, सोशल राइट्स जो है उनके, उनकी स्थापना की बात करता है। ये जो है ये लोकतंत्र की स्थापना की बात करते हैं, ये लोकतंत्र की स्थापना की बात करते हैं। और लोकतंत्र की, राजनीतिक लोकतंत्र, बल्कि इसको लिखना चाहिए राजनैतिक, इनका लोकतंत्र कैसा है, राजनैतिक है, राजनैतिक लोकतंत्र की स्थापना की बात करते हैं। लोकतंत्र की स्थापना की बात तो डीपीएसपी भी करता है, लेकिन ये जो लोकतंत्र है, ये जो लोकतंत्र है, ये राजनीतिक ना होकर के ये समाजवादी लोकतंत्र है, समाजवादी लोकतंत्र, ठीक है, ये समाजवादी लोकतंत्र की पैरवी करता है। ध्यान रखेंगे, अंतर है कुछ मैं जो आपको यहां पर बता रहा हूं। अगला अंतर यदि अगर हम देखें तो हमें पता चलता है ये विधि के शासन की स्थापना, ध्यान रखेंगे, विधि के शासन की स्थापना को सर्वोच्चता देता है, सर्वोच्चता देता है। यानी ये कहता है कि विधि द्वारा स्थापित जो शासन है वही सर्वमान्य है। और डीपीएसपी कहता है कि यहां पर जो कल्याणकारी शासन है, कल्याणकारी शासन, कल्याणकारी शासन के स्वप्न है। मैंने आपको बताया था कि जो ये है ये पुलिस प्रशा-, पुलिस शासन हो गया और ये जो है कल्याणकारी शासन हो गया, दोनों में अंतर है। इसके अलावा मैंने आपको बताया है कि इसका जो है निलंबन जो होता है, इसका निलंबन, इसका निलंबन विधि द्वारा होगा, विधि द्वारा होगा, यानी कानून बना करके ही फंडामेंटल राइट्स को हटाया जा सकता है। इनके निलंबन की कोई बात ही नहीं है। क्यों नहीं बात है? क्योंकि ये अनिवार्य नहीं है, ये अनिवार्य नहीं है, इनको लागू करना अनिवार्य नहीं है। तो जो अनिवार्य नहीं है उसके निलंबन की कोई बात ही नहीं है, जब चाहो तब निलंबन है, ठीक है, निलंबन स्वतः है, ठीक है, इसमें निलंबन की कोई बात ही नहीं है, ठीक है ना, ध्यान समझ में आ रहे हैं। इनके बारे में अगर देखा जाए तो ये केवल भारत के राज्य क्षेत्र के लिए लागू हैं, भारत के राज्य क्षेत्र के लिए। इनका विस्तार भारत के राज्य क्षेत्र के बाहर भी है, भारत के राज्य क्षेत्र के, राज्य क्षेत्र के बाहर भी इनका विस्तार है। कैसे है? आप अंतर्राष्ट्रीय संबंध को बढ़ावा देते हैं तो इसका मतलब आप अंतर्राष्ट्रीयकरण करना चाहते हैं इस सब चीजों का। तो ये विशेष अंतर है आपको जो डीपीएसपी और इसमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो मेरी ख्याल से आपको ये पॉइंट समझ में आए होंगे ठीक कि डीपीएसपी और मौलिक अधिकार क्या हैं, इनमें अंतर क्या है। बाकी आप लोगों से मैं अनुरोध करना चाहूंगा कि आर्टिकल नंबर 36 से लेकर के 51 तक जो महत्वपूर्ण बातें हैं उनको भी थोड़ा बहुत आप ज़रूर देख लीजिएगा, और अलग-अलग तरीके की चीज़ें आपसे अनुच्छेद के अनुसार भी पूछी जा सकती हैं, इस पर भी थोड़ा सा ध्यान दे लीजिएगा। बाकी देखा जाए तो डीपीएसपी में और कुछ मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे ख्याल से इसी तरीके के प्रश्न आएंगे। अब आपसे ये नहीं पूछा जाने वाला है वहां पे कि बताइए आर्टिकल नंबर आ, क्या नाम है आपका 42 में क्या लिखा हुआ है, अनुच्छेद 44 में क्या लिखा हुआ है, ऐसे पूछा जाना जो है कम है थोड़ा मेरे ख्याल से, जहां तक मुझे समझ में आता है, ठीक है। तो चलिए अपने विचार इसके लिए प्रस्तुत करिएगा। आपको ये सेशन कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही इस वीडियो में, अगले वीडियो में हम फिर मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।